नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करेंगे व्याख्याता शिक्षक फर्स्ट ग्रेड परीक्षा के लिए एजुकेशन मैनेजमेंट में एक टॉपिक आता हमारा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के संबंध में आज इस वीडियो में हम जानकारी हासिल करेंगे। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जिसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 4 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। अजमेर इसका वर्तमान में मुख्यालय है। क्या ये वास्तव में पहले अजमेर में ही था या कहीं और था, राजस्थान के किसी और ज़िले में था? आगे अपन जानेंगे। इसकी स्थापना 4 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी। अभी वर्तमान में इसका मुख्यालय अजमेर राजस्थान में है। ये राजस्थान सरकार का एक सरकारी अभिकरण है। यह बोर्ड परीक्षा, यह बोर्ड राजस्थान में शिक्षा के संवर्धन और विकास के लिए उत्तरदायी है और पहले इसका मुख्यालय कहाँ था? जयपुर में। लेकिन 1 जनवरी 1961 को, 1 जनवरी 1961 को अजमेर से इसे, अजमेर में इसमें स्थापित, स्थापित कर दिया गया है, स्थानांतरित कर दिया गया है। जो ये जब इसकी स्थापना हुई थी तब 4 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन में जब इसकी स्थापना थी तब इसका मुख्यालय जो वर्तमान में अजमेर है वो नहीं था। पहले इसका मुख्यालय कहाँ था? जयपुर में था और 1 जनवरी 1961 को अजमेर स्थानांतरित किया गया। किसकी, कौन सी समिति की सिफारिश पर? पी सत्यनारायण समिति की सिफारिश पर इसे 1 जनवरी 1961 को अजमेर स्थानांतरित किया गया था। यह शिक्षा विभाग राजस्थान की एक, यह शिक्षा विभाग राजस्थान की एक स्वायत्त शासी संस्था है, यानी कि स्वतंत्र रूप से एक संस्था है और इस, इसका आदर्श वाक्य है सिद्धि भरवती कर्मजा। सिद्धि भरवती कर्मजा इसका आदर्श वाक्य है। और अगर हम इसके लिए आगे बात करें तो इसका लोगो है राजस्थान के मानचित्र में विजय स्तंभ। राजस्थान के मानचित्र में विजय स्तंभ इसका लोगा है, लोगो है और भाषा जो है इसकी हिंदी और अंग्रेजी है। इसकी संरचना की बात करें तो इसमें एक अध्यक्ष होता है और एक उपाध्यक्ष होता है और उसके साथ में कुछ पदेन सदस्य भी होते हैं। निर्वाचित सदस्य इसके साथ होते हैं बोर्ड में। राज्य सरकार द्वारा मनोनीत सदस्य सत्रह होते हैं और विधानसभा अध्यक्ष द्वारा मनोनीत सदस्य दो होते हैं और प्रतिष्ठित सह आवरण सदस्य दो होते हैं। इस प्रकार इन सदस्यों की संख्या छत्तीस होती है। कुल सदस्य संख्या यहाँ पर छत्तीस है। उसके बाद बात करेंगे आगे इसके संबंध में। यहाँ पर देखिए अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष की बात करें, अध्यक्ष जो हैं इसके कौन होते हैं?
और किस पद पर होते हैं, किस स्तर के अधिकारी होते हैं, वो सारी बातें। अध्यक्ष की बात करें तो राजस्थान सरकार द्वारा मनोनीत होते हैं इसके अध्यक्ष, राजस्थान सरकार द्वारा मनोनीत। ये बात याद रखनी है, इसका अध्यक्ष अध्यक्ष जो है राजस्थान सरकार द्वारा मनोनीत होता है, नियुक्त नहीं होता, और इसका मनोनयन तीन सदस्यों की सिफारिश पर किया जाता है। इसमें से दो सदस्य तो बोर्ड के होते हैं तथा एक सदस्य राज्य सरकार का होता है। इस अध्यक्ष का कार्यकाल जो होता है वो तीन वर्ष का होता है। तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट बात है कि अध्यक्ष जो होता है बोर्ड का वो मनोनीत होता है। किसके द्वारा मनोनीत होता है? राज्य सरकार के द्वारा। और इसका मनोनयन कौन करता है? तीन सदस्यों की सिफारिश पर होता है। राज्य सरकार इसका मनोनयन करती है। इन तीन सदस्यों में दो सदस्य बोर्ड के होते हैं और एक सदस्य राज्य सरकार का होता है। इस अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है और ये इसे दोबारा मनोनीत भी किया जा सकता है। कार्य अधिवेशन, इसका कार्य क्या है? अधिवेशन बुलाना है, बोर्ड के अधिवेशन बुलाना और उसकी अध्यक्षता करना इसका कार्य है। बोर्ड की समस्त समितियों की अध्यक्षता करता है या बोर्ड का प्रशासनिक प्रधान भी होता है। उसके अलावा बोर्ड अध्यक्ष पद रिक्त होने पर राज्य सरकार प्रशासक भी लगा सकती है। अगर अध्यक्ष नहीं है तो कोई प्रशासक राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं इसके लिए। उसके बाद आगे बात करें तो उपाध्यक्ष और कुछ पदेन सदस्य हैं, वो कौन हैं? उपाध्यक्ष की बात करें तो ये उपाध्यक्ष कौन होता है? ये निदेशक होता है माध्यमिक शिक्षा राजस्थान का। उपाध्यक्ष मध्य, यह निदेशक होता है किसका? माध्यमिक शिक्षा का। और पदेन सदस्य जो होते हैं वो सात होते हैं, उपाध्यक्ष समेत सात होते हैं। एक होता है निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान, एक होता है निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान, एक होता है आयुक्त महाविद्यालय शिक्षा, एक होता है निदेशक R S C E R T, एक निदेशक होते हैं तकनीकी शिक्षा के, निदेशक होते हैं संस्कृत शिक्षा के और निदेशक होते हैं ओपन ओपन स्कूल के। ठीक है, इसके अलावा बोर्ड सचिव भी होता है। बोर्ड सचिव का क्या काम है और कौन नियुक्त करता है? इसे मनोनीत मनोनीत नहीं किया जाता है, इसे राजस्थान सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट बात है कि इसको नियुक्त किया जाता है, इसको मनोनीत नहीं किया जाता। और ये एक आरएसएस स्तर का अधिकारी होता है और यह बोर्ड का मुख्य कार्यपालक अधिकारी भी होता है। यह अधिवेशन का एजेंडा बनाता है और उसे संचालित करता है। यह अधिवेशन में भाग ले सकता है, वहाँ बोल भी सकता है, लेकिन एक इम्पोर्टेंट बात है कि वह मत नहीं दे सकता, किसी मुद्दे पर अपना मत नहीं दे सकता, लेकिन बोर्ड के धन के व्यय पर निगरानी रख सकता है। ये काम है बोर्ड सचिव का। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं आगे। यहाँ पर।
देखिए, अब अन्य जो है इसमें कौन कौन हो सकते हैं और और व्यक्ति कौन है, इसके संरचना की बात करें हम तो दोस्तों इसमें एक होता है उप सचिव और एक होता है सहायक सचिव। उप सचिव और सहायक सचिव भी होता है। बोर्ड के अधिवेशन और बैठकों के लिए जो गणपूर्ति होती है वो एक बट्टे तीन सदस्य होनी चाहिए। अधिवेशन एक साल में दो बार होते हैं बोर्ड के, एक फरवरी में और एक मार्च में। अब बात करें इसकी समितियाँ, बोर्ड की जो समितियाँ हैं वो कितने वर्ष के लिए होती हैं, क्या कार्यकाल होता है और कौन-कौन सी होती हैं। बोर्ड की समितियों में एक आवेदन पत्र समिति है, एक पाठ्यचर्या समिति है, एक पाठ्यक्रम समिति है, परीक्षा समिति है, मूल्यांकन समिति है, परीक्षा फल समिति है, मान्यता विद्यालयों को मान्यता आदि देने के लिए, और एक वित्त समिति है। इन सभी समितियों का कार्यकाल जो होता है वो तीन साल का होता है। जितनी भी समितियां हैं बोर्ड की उनका कार्यकाल तीन साल का होता है। उसके बाद आते हैं बोर्ड के कार्य। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान के कार्य क्या हैं? तो यहाँ पर दोस्तों कार्य है, कौन-कौन से कार्य हैं? पहला कार्य है स्कूलों को मान्यता देना, दूसरा काम है विभिन्न परीक्षाओं का आयोजन कराना, तीसरा काम है बोर्ड परीक्षा का आयोजन कराना, चौथा काम है प्रवेशिका यानी कि संस्कृत स्कूल जो होते हैं उनकी दसवीं बोर्ड परीक्षा, और जो वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षा संस्कृत शिक्षा के जो स्कूल हैं उनकी बारहवीं परीक्षा, और रीट का आयोजन भी आजकल बोर्ड के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा राज्य प्रतिभा खोज परीक्षा एस टी एस ई जो है स्टेट लेवल का जो ये टैलेंट सर्च एग्ज़ाम है उसको आयोजित कराती है। इसमें भाग कौन ले सकते हैं? दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थी भाग लेते हैं, जिनके नौवीं में दसवीं वाला वो बच्चा जिसके नौवीं में पचास परसेंट हो, या बारहवीं ग्यारहवीं वाला वो बच्चा, बारहवीं पढ़ने वाला वो बच्चा जिसके ग्यारहवीं में पचास या पचपन परसेंट अंक होते हैं तब। पुरस्कार क्या होता है? फर्स्ट रैंक वाले को चार हज़ार रुपये मिलते हैं, शेष उन्नीस विद्यार्थियों को दो हज़ार रुपये पुरस्कार स्वरूप मिलते हैं। और दूसरा काम बोर्ड का क्या है? श्रेष्ठ विद्यालयों को पुरस्कार देना, छात्रवृत्ति देना, सृजनात्मक प्रतियोगिताओं का आयोजन करना। इस एस टी एस ई यानी कि राज्य प्रतिभा खोज परीक्षा में जो बच्चे पास होते हैं उनको राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा में शामिल किया जाता है फिर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो है और क्या काम हो सकते हैं, इसके बाद और काम थोड़ा सा छोटा कर देते हैं इसको। निबंध प्रतियोगिता, ये प्रतियोगिता भी जो है आयोजित की जाती है। किसके द्वारा आयोजित की जाती है? बोर्ड के द्वारा, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा आयोजित की जाती है। निबंध प्रतियोगिता, आशु भाषण प्रतियोगिता, प्रतियोगिता, प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता, प्रतियोगिता, चित्रकला या एकल गायन गीत। और पुरस्कार वितरण जो होता है ब्लॉक स्तर पर होता है। फर्स्ट और सेकंड जो आते हैं उनको जिला स्तर पर भेज दिया जाता है। जिला स्तर पर जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आते हैं उनको किस तरह से पुरस्कार मिलता है? फर्स्ट आने वाले को पंद्रह सौ रुपये, सेकंड आने वाले को एक हज़ार रुपये और थर्ड आने वाले को पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं। फिर इसमें इन्हें आगे अगले स्तर पर पहुंचते हैं तो राज्य स्तर पर, राज्य स्तर पर जो फर्स्ट आता है उसको पच्चीस सौ रुपये, सेकंड वाले को दो हज़ार और थर्ड वाले को पंद्रह सौ रुपये पुरस्कार दिया जाता है। शिक्षकों हेतु भी सृजनात्मक प्रतियोगिताएं होती हैं, पत्रवाचन, अध्यापन और लेखन, ये प्रतियोगिताएं बोर्ड के द्वारा शिक्षकों के लिए होती हैं। राज्य स्तर पर जो है इसके लिए पुरस्कार पाँच हज़ार है, जिला स्तर पर दो हज़ार, पंद्रह सौ और एक हज़ार रुपये हैं। इसके अलावा कैरियर मार्गदर्शन प्रदान करने हेतु बोर्ड की कुछ पत्रिकाएं हैं, कुछ मैगजीन्स हैं, जिनमें एक है दिशा। कौन सी है? दिशा। ये शैक्षिक और व्यावसायिक मार्गदर्शन प्रदान करती है। दूसरा है दृष्टि, ये रोजगार अवसर मार्गदर्शिका है। तीसरा है गार्गी, ये बालिका शिक्षा प्रोत्साहन मार्गदर्शिका है। और चौथा है प्राइम, ये प्राइवेट सेक्टर में रोजगार के अवसर हेतु मार्गदर्शिका है। और पांचवा है बोर्ड जनरल पत्रिका का प्रकाशन, ये त्रैमासिक होता है। ओके, अब चलते हैं अंत में इसके। चलो यहाँ पर अंत में पहुँचते हैं अपन। अब आता है विद्यार्थी सेवा केंद्र। विद्यार्थी सेवा केंद्र जो है वो कितने हैं बोर्ड के? वर्तमान में राजस्थान में 32 विद्यार्थी सेवा केंद्र हैं जो बच्चों की बोर्ड संबंधी समस्याओं को हल करते हैं। इसके अलावा बोर्ड एकल वैद्य पुत्री पुरस्कार योजना भी चलाता है जो कि 2012 में प्रारंभ हुई थी ये, ये योजना। जिला स्तर पर 11,000 और राज्य स्तर पर दसवीं परीक्षा पास करने पर इकतीस हज़ार और बारहवीं में इक्यावन हज़ार। और दूसरे विभिन्न पुरस्कारों की बात करें 2017 में विभिन्न पुरस्कार 2017-18 में प्रारंभ हुए थे। शिक्षकों के लिए शिक्षा रत्न पुरस्कार जो एक लाख रुपए है, कला रत्न पुरस्कार और इक्यावन हज़ार रुपये मिलते हैं, खेल रत्न पुरस्कार में भी इक्यावन हज़ार रुपये मिलते हैं, ये विद्यार्थियों के लिए होते हैं। और अनुचित साधनों की रोकथाम यानी कि नकल आदि को रोकने के लिए भी अधिनियम बना। यह अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ था और राज्यपाल के यहाँ पर हस्ताक्षर कब हुए थे? ये यहाँ पर नवंबर आठ उन्नीस सौ बानवे में राज्यपाल के हस्ताक्षर हुए और 11 नवंबर उन्नीस सौ बानवे से लागू हुआ था अधिनियम और 2002 में इसमें फिर संशोधन हुआ था। और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान कर्मचारी सेवा विनियम 2004 बना था। तो ये संपूर्ण जानकारी है बी एस ई आर यानी कि board of secondary education Rajasthan, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की। तो ये टॉपिक जो है व्याख्याता के लिए फर्स्ट ग्रेड के लिए एजुकेशन मैनेजमेंट के तहत आता है। तो टॉपिक को ध्यान से पढ़ें और इससे संबंधित प्रश्नों को करें।